आज के इस वीडियो में आप देखेंगे SAIL 2020-24 operator cum technician training examinations का प्रिपरेशन सिविल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट किस तरह से कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है सिविल इंजीनियरिंग में तो किस तरह से आपको SAIL OCTT examinations का प्रिपरेशन करनी चाहिए, इसके बारे में आज के इस वीडियो में जानेंगे। जब भी मैं इस स्ट्रेटेजी का वीडियो बनाता हूं तो वहां पर मैं सिविल इंजीनियरिंग के सिलेबस की भी बातें करता हूं। तो आज भी हम लोग जानेंगे सिलेबस के बारे में भी कि कौन-कौन से टॉपिक या सब्जेक्ट से आपके SAIL एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस पूछे गए हैं या फिर पूछे जाते हैं। हर एक चीजों पे, हर एक पहलू पर आज के इस वीडियोस में नजर डालेंगे। तो अगर आपको आज का ये वीडियोस पसंद आता है तो इस वीडियोस को प्लीज लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर नए हैं, पहली बार विजिट किए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर वीडियोस के नोटिफिकेशंस को पाने के लिए, क्योंकि SAIL एग्जामिनेशंस के लिए ऑलरेडी ऑनलाइन बैच जो है शुरू हो चुकी है हमारे SK TUTORIAL app पर। अगर कोई बच्चा जिसका ब्रांच इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर computer science and information technology है तो हमारे Paid Batch में ज्वाइन हो सकते हैं। सिविल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट के लिए अभी Paid Batch लॉन्च नहीं हुई है, क्योंकि सिविल ब्रांच का जो है सिर्फ अभी नॉन टेक्निकल अगर कोई पढ़ना चाहता है बच्चा सिविल इंजीनियरिंग वाले, तो वो लोग बैच में ज्वाइन हो सकते हैं, लेकिन सिविल इंजीनियरिंग के टेक्निकल के लिए क्लासेस अभी स्टार्ट हमारे ऐप पर नहीं हुए हैं। अधिक जानकारी के लिए आप लोग स्क्रीन पर दिए गए नंबर 7903200795 पे इस पे कॉल कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। आपके सहूलियत के लिए हमने इस वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में Admission Helpline number, साथ ही साथ SK TUTORIAL app को डाउनलोड करने के लिए लिंक को भी प्रोवाइड करा दिया है। आप लोग उस लिंक के थ्रू भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर गूगल प्ले स्टोर पे जाकर के SK TUTORIAL सर्च करके आप लोग ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब आज के इस सफर की शुरुआत करते हैं। इतना इंट्रोडक्शंस देने के बाद मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, क्योंकि यूट्यूब पे भी नॉन टेक्निकल और टेक्निकल से रिलेटेड क्लासेस फ्री में भी आते रहते हैं, जो कि आपके एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, आपके लिए हेल्पफुल होंगे, इसलिए सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं एग्जामिनेशंस पैटर्न के। ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोज को बना दिया है, अगर आप लोग एक नज़र डालेंगे तो सिविल इंजीनियरिंग का आज हम लोग देखेंगे, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का ऑलरेडी मैंने बना दिया है कैसे करें तैयारी। इसके बाद कंप्लीट octt का कैसे तैयारी करें, किसी ब्रांच वाइज नहीं, पूरा सिलेबस के बारे में डिस्कस किया है हमने। ये सभी वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पे अपलोड है, आप लोग चाहें तो सर्च करके देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि SAIL एग्जामिनेशंस को जो कंडक्ट कराती है वो कहलाती है SAIL, यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया। ठीक है, अलग-अलग पोस्ट के लिए time to time vacancies release होते रहते हैं। एग्जामिनेशंस पैटर्न जो रहता है वो रहता है बेसिकली कुछ इस तरह का। जनरल इंग्लिश पूछे जाते हैं 10 मार्क्स के, कितने मार्क्स के? 10 मार्क्स के। और जनरल नॉलेज पूछे जाते हैं, करंट अफेयर्स रिलेटेड रहता है, ये भी 10 मार्क्स के। रीजनिंग रहते हैं 15 मार्क्स के, 15 क्वेश्चन। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथमेटिक्स रहते हैं 15 क्वेश्चन। रिलीवेंट ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन रहता है 50 ठो, यानी कि यहां से लेकर के यहां तक जो है नॉन टेक्निकल रहता है 50 और टेक्निकल रहता है 50। तो कुल मिलाकर के non tech, non technical plus technical जो रहता है, ये दोनों जो होता है 50 प्लस 50 50 मार्क्स का रहता है। टोटल 100 मार्क्स के एग्जामिनेशंस होते हैं आपका, जिसमें से कि 0.25 मार्क्स जो होता है वो निगेटिव मार्किंग रहता है गलत आंसर देने पर। उम्मीद करते हैं ये सभी चीजें समझ गए होंगे। और यह भी बता देता हूं मैं कि इस एग्जामिनेशंस को कंडक्ट करती है आईबीपीएस। तो इस वजह से बहुत सारे बच्चों के मन में कंफ्यूजन रहता है कि सर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो रहते हैं क्या उसमें 5 ऑप्शंस रहते हैं? तो मैं बता देता हूं कि 5 ऑप्शंस नहीं रहते हैं, 4 ऑप्शंस ही रहते हैं, उसमें से एक आंसर जो होता है वो सही होता है, राइट। तो ये उम्मीद करता हूं मैं एग्जामिनेशन पैटर्न को आप समझ गए होंगे। अब हम लोग एक नजर डालते हैं इसके ऑफिशियल जो सिलेबस होंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है इसके लिए आपको यानी मैथमेटिक्स के लिए ये सभी पढ़ना होगा। अभी हमारे SK TUTORIAL app पर जो बैच चल रहा है उसमें जैसे कि एवरेज चैप्टर हो गया, परसेंटेज चैप्टर हो गया, प्रॉफिट लॉस हो गया, मिक्सचर एंड एलिगेशंस हो गया, simple interest and compound interest हो गया, ये सभी चैप्टर्स के क्लासेस ऑलरेडी हो चुके हैं और ये सभी चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। इस वजह से अगर आप लोग नॉन टेक्निकल का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग जो है किसी भी बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। और ज्वाइन होने के लिए Admission Helpline number से सब कुछ दिया हुआ ही है, ज्वाइन होकर के प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं नॉन टेक्निकल का। सिविल इंजीनियरिंग वाले अगर आप हैं तो, और अगर दूसरा सब ब्रांच के हैं जैसे इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर computer science and information technology वाले हैं तो आप लोग जो है हमारे बैच में भी ज्वाइन हो सकते हैं कंप्लीट प्रिपरेशंस करने के लिए। अगला है रीजनिंग का सिलेबस। रीजनिंग का सिलेबस का ये, ये सभी टॉपिक है, आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और टॉपिक वाइज अच्छे से अपना प्रिपरेशंस की कर सकते हैं। आगे है सिविल इंजीनियरिंग। सिविल इंजीनियरिंग का जो सिलेबस है वो यही है। सॉइल मैकेनिक्स से क्वेश्चन आता है, बिल्डिंग मटेरियल से क्वेश्चन आता है, क्वालिटी सर्वेइंग से क्वेश्चन आता है, सर्वेइंग से क्वेश्चन आता है, हाइड्रोलिक्स क्वेश्चन आता है और इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से भी क्वेश्चन देखने को मिलता है। ये जो है ना छह इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और सभी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिससे कि एक आध नंबर के क्वेश्चंस के क्वेश्चन मतलब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एक आध क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सब टॉपिक को हमने यहाँ पर कंसीडर नहीं किया है। और भी सब्जेक्ट हैं जो कि आपने डिप्लोमा में पढ़ा होगा सिविल इंजीनियरिंग के दौरान, वो सबको भी देख सकते हैं। डिटेल में एनालिसिस करने के लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखना चाहिए ताकि आप एग्जैक्टली पता लगा सकें कि किन किन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आता है, किस तरह का आता है। अगर मैं क्वेश्चंस की लेवल की बात करूं तो क्वेश्चन जो रहता है वो इजी टू मॉडरेट लेवल का रहता है। क्वेश्चंस क्या कैसा रहता है, इजी से मॉडरेट लेवल का रहता है। समझ में आ गया सभी चीजें। उम्मीद करते हैं आप सभी को आज का ये वीडियो जो है पसंद आई होगी और ये जो मेरा मेहनत है आप सभी के लिए ये आप लोगों को दिखा होगा। इस वजह से आप लोग मुझे रिवॉर्ड दे सकते हैं SK TUTORIAL के इस वीडियोज को सब्सक्राइब करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियोस को लाइक करके, ठीक है। तो आप लोग जो है ऐसे करके एक से एक सब्जेक्ट वाइज अच्छे से प्रिपरेशंस कर सकते हैं। मैंने पूरी तरह से कोशिश किया है कि आपको सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड सभी तरह का इंफॉर्मेशन को मैं दे सकूं जो कि SAIL एग्जामिनेशंस के लिए रिलीवेंट है, राइट। तो रखते हैं आज के इस वीडियो में बस इतना ही। किसी भी तरह का क्वेश्चंस, डाउट, कंफ्यूजन्स रह गया है एग्जामिनेशन से रिलेटेड या कोई भी दिक्कत है तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शंस में लिख करके भेज सकते हैं। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।